पाकिस्तान के पूर्व राष्ट्रपति Pervez Musharraf ने एक बार फिर भारत के खिलाफ जहर उगला है। एक टीवी चैनल को दिए इंटरव्यू के दौरान मुशर्रफ ने कहा कि भारत पाकिस्तान के साथ मजाक करना छोड़ दे, वरना हमारी ओर से मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। कश्मीर मुद्दे पर मोदी जबरदस्ती उन्माद फैलाने का प्रयास कर रहे हैं। सार्क सम्मेलन में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के शामिल नहीं होने के सवाल पर उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपनी मर्जी से पाकिस्तान आते हैं। एक तरफ जहां मोदी नवाज शरीफ को बर्थडे पर बधाई देने पाकिस्तान आए, वहीं दूसरी तरफ पाकिस्तान को दुनिया भर में बदनाम करने का काम कर रहे हैं। मुशर्रफ ने कहा कि पाकिस्तान ने नहीं, पीएम मोदी ने अपना दोहरा रवैया दिखाया है। इतना ही नहीं, Pervez Musharraf ने पठानकोट और उरी हमले का कारण कश्मीर मुद्दे को बताते हुए कहा कि भारत असल मुद्दे को भटकाना चाह रहा है। मुशर्रफ ने कहा कि पीएम मोदी जंग चाहते हैं, लेकिन यह जान ले कि पाकिस्तान पाकिस्तान है, नेपाल और भूटान समझने की गलती भारत ना करे। मुशर्रफ ने हिजबुल आतंकी बुरहान वानी को नेता कहा, साथ ही यह भी कहा कि भारत बलूचिस्तान के मुद्दे से खेल रहा है। वहीं भारत विरोधी बयान देते हुए पाकिस्तान के रक्षा मंत्री ख्वाजा आसिफ ने आरोप लगाया है कि उरी हमले की योजना भारत ने खुद बनाई थी। इस हमले में 18 जवान शहीद हो गए थे। एक तरफ Pervez Musharraf भारत को मुंह तोड़ जवाब देने की बात कर रहे हैं, तो दूसरी तरफ पाकिस्तान के मंत्री उरी हमले के लिए भारत के सर ही दोष मढ़ रहे हैं। मतलब हर तरफ से पाकिस्तान दुनिया में अपने आप को पाक साफ दिखाना चाहता है। देखते रहिए DB Live.